Hello everyone, Vivek this side from FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। जीएसटी के अंदर एक इंपॉर्टेंट एडवाइजरी आई है related to time limit of issuing e invoicing, यानी invoice बनाने के बाद आप कितने दिन में ई invoice बना सकते हैं, इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट एडवाइजरी आई है। अभी करंटली एक एडवाइजरी हमारे पास ऑलरेडी है जो कि ये बोलती है अगर आपकी टर्नओवर 100 करोड़ से अबव है, इन that case 30 days की टाइम लिमिट है। एक डॉक्यूमेंट इशू की जो डेट होगी उसके 13 डेज के अंदर अंदर जो है आपको ई invoice बनाना होगा। उसके बाद आप ई invoice को रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे, ई invoice पोर्टल के ऊपर उस invoice को रिपोर्ट नहीं कर पाओगे। नाउ यहाँ पर जो नई एडवाइजरी इशू हुई है, ये अभी इशू हुई है, फिफ्थ नवंबर को ये एडवाइजरी आई है, जिसमें उस 100 करोड़ की लिमिट को रिड्यूस करके 10 करोड़ कर दिया गया है। और 10 करोड़ ये कब से अप्लाई होगा? फर्स्ट अप्रैल 2025 से ये वाली लिमिट अप्लाई होने वाली है 10 करोड़ की। सो, अगर आपकी आपके किसी क्लाइंट की टर्नओवर 10 करोड़ से अबव है, इन that case आपके ऊपर ये टाइम लिमिट अप्लाई हो जाएगी ई invoice को रिपोर्ट करने की पोर्टल के ऊपर। अगर आपको ई invoice टैली के अंदर बनाते हैं तो विद इन थर्टी डेज आपको उसको रिपोर्ट करना होगा। थर्टी डेज के बाद में आप रिपोर्ट नहीं कर पाओगे। पहले ये लिमिट हंड्रेड करोड़ की थी, अब इसको रिड्यूस करके टेन करोड़ कर दिया गया है फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2025 से। तो ज़रूर इस इंपॉर्टेंट अपडेट का ध्यान रखिएगा। फिफ्थ नवंबर 2024 को ये एडवाइजरी जो है वो इशू की गई है। एंड गाइज इसके साथ साथ मैं आपको अपडेट देता चलूं, जो G S T R nine और नाइन सी के सेशन है फिफ्टींथ नवंबर तक आपके कोर्स के अंदर वो डिटेल में मैं अपडेट कर दूंगा केस स्टडीज़ के साथ में। और इस बार और भी डिटेल सेशन मैं इंक्लूड करने वाला हूं, जहां पे आपके मैं सारी की जो भी सप्लाई से रिलेटेड, आउटवर्ड सप्लाई से रिलेटेड एडजस्टमेंट, आईटीसी से रिलेटेड एडजस्टमेंट, उसका रिकंसिलिएशन एनुअल रिटर्न में किस तरीके से करना होता है, सारी चीज़ें मैं प्रैक्टिकल केस स्टडी के साथ में जो है वो आपको कोर्स के अंदर दूंगा। बहुत जल्दी 15 तक का टाइम दो, because इस बार लाइव ही बहुत लेट हुआ है G S T R nine का फॉर्म, इसीलिए थोड़ा सा डिले हो रहा है, बट मैं ट्राई कर रहा हूँ बहुत जल्दी से जल्दी आपको G S T R nine, nine C के सेशन, सेशन कोर्स में देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो ये वीडियो, तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल FinTaxPro को। मिलता हूँ आपको अगले सेशन में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.